यार देखिए, एक बात ना बड़ी कॉमन सी है, जब बात आती है study की तो हम अपने दो कदम वैसे ही पीछे ले लेते हैं। रीजन बड़ा सिंपल सा है कि वो कहीं ना कहीं हमें बोर जरूर फील करवाते हैं। लेकिन आज की इस video में हम यही बात करने वाले हैं कि आप कैसे अपनी study को enjoy कर सकते हो, इंटरेस्ट के साथ अपने सब्जेक्ट को, अपने सिलेबस को कैसे कवर कर सकते हो। ये video खास आपके लिए, तो आप जरूर वॉच कीजिएगा पूरा। सबसे पहले बात, अपनी study को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपको जरूरत है लिसन टू गुड म्यूजिक। जी हाँ, आप मानो या ना मानो, जो म्यूजिक होते हैं ना, उनके जो लिरिक्स होते हैं वो जरूर काफी ज्यादा इंपैक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल, जब मैं कभी अपने आप को लेजी फील करता हूं तो मैं इमरान खान का एक सॉन्ग है सेटिस्फाई, आप सेटिस्फाइंग भी कह सकते हो, तो ये काफी ज्यादा एनर्जी बूस्ट करने का काम करता है। तो आप ऐसे सॉन्ग की लिस्ट बना सकते हो जब भी आपको लगे कि आप बोर फील हो रहे हो study करते टाइम। सेकंड है यूज नाइस स्टेशनरी। स्टेशनरी कैसे आपकी help कर सकती है? देखिए, समटाइम क्या होता है, बच्चा हैंड रिटन नोट्स क्यों नहीं बनाता, उसे थोड़ा बोर फील होता है कि यार इतना सारा लिखना है वगैरह वगैरह। मान के चलेगा कि जब आपके वो सारे टूल्स अवेलेबल हो जिससे कि आप अच्छे से अच्छे माइंड मैप्स बना सकते हो, फ्लो चार्ट बना सकते हो, तो उसके लिए कहीं ना कहीं जरूरत होगी आपको स्टेशनरी की, अलग-अलग पेन्स की, क्योंकि आप सिंगल पेन से अगर आप नोट्स बनाओगे तो कहीं ना कहीं वो खुद ही आपको बोर लगने लग जाएगा। जो चीज आपको बोर लगेगी तो आप कैसे दूसरों को इंस्पायर कर सकते हो उस चीज के लिए। तो थोड़ा बहुत स्टेशनरी के ऊपर भी ध्यान देना जरूरी है, क्योंकि ये छोटी-छोटी चीजें, वही बात है कि बड़ा इंपैक्ट जरूर डालती है। तीसरी चीज है कि अगर आप अपनी study को अच्छे से enjoy करना चाहते हो तो अपने आप को चैलेंज दे दीजिएगा। देखिए, आपसे बेहतर और कोई आपको नहीं जान सकता, तो बेटर यही है कि आप अपने आप को टास्क दीजिएगा, चैलेंज दीजिएगा, और वो चैलेंज आउट ऑफ नहीं होने चाहिए, वो बिल्कुल ऑथेंटिक होने चाहिए, यानी कि जो आपने अपने आप से प्रॉमिस किया आप उसे जरूर कंप्लीट कीजिएगा। जब चैलेंज आता है ना तो क्या होता है कि हम वैसे ही हमारी साइकोलॉजिकल थिंकिंग उस चीज को कंप्लीट करने की ओर आगे बढ़ने लग जाती है। ये जो बोरिंग वाली जो चीजें होती है ना वो बिल्कुल दूर होते चले जाती है। तो बेटर है कि आप अपने आप को चैलेंज जरूर कीजिएगा। चौथी चीज है give reward after completing a chapter और टॉपिक। अगर आप अपने आप को चैलेंज देते हो, चाहे वो आप, अ, टेस्ट की बात करो, चाहे आप किसी टॉपिक की या फिर किसी चैप्टर की, और अगर आपने दिए हुए टाइम में अपना वो चैलेंज कंप्लीट कर लिया, मेक श्योर आपको अपने आप को रिवॉर्ड देना जरूरी है। रिवॉर्ड आप किसी भी टाइप का दे सकते हो। आप एक अच्छे से अच्छा फूड खा सकते हो जो आपका मन पसंद हो कि अगर मैंने ये चैलेंज कंप्लीट किया तो मैं ये जरूर खाऊंगा। अपने आप को ट्रीट देना। आप किसी वॉक पे निकल सकते हो, आप कोई मूवी देख सकते हो, मतलब छोटी छोटी चीजें, वही चीजें कि आपको बड़ा इंपैक्ट डालेगी। तो मेक श्योर कि आपको अपना रिवॉर्ड देना अपने आप को काफी ज्यादा जरूरी है। लास्ट है कि देखिए क्या होता है कि एक ही जगह बार बार रूटीन फॉलो करने से अपने अपना लाइफ वैसी बोर होने लग जाती है।
तो आपको करना क्या है सिंपली, अगर आपको लगता है कि उस चीज में ज़्यादा कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा तो आप अपना जो study प्लेस है उसे आप चेंज कर दीजिएगा। बड़ी सिंपल सी बात है। अगर आपके घर में शोर रहता है तो आप लाइब्रेरी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपके घर में ऐसी चीज़ें नहीं है तो आप उस प्लेस से रिमूव हो जाइएगा और किसी दूसरी जगह अपना नया सेटअप रेडी कीजिएगा, क्योंकि समटाइम ये छोटा सा चेंज भी ना आपको एक अलग तरीके की एक एनर्जी देता है, आपको एक अलग तरीके का फील देता है। आप एक बार ये चीज ट्राई करके देखिएगा, डेफिनेटली आपको पता चलेगा कि यार जो मजा पहले नहीं आ रहा था study करने में, वो मजा अब अब हमें देखने को मिल रहा है। तो ये वाकई में काफी ज्यादा हेल्पफुल है। आप इन सभी चीजों के ऊपर इंप्लीमेंट करके देखना, जरूर आपको काफी ज्यादा अपने आप में चेंज देखने को मिलेगा। बाकी कैसी लगी जानकारी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव video के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।